इधर रायपुर में जारी है BJP विधायक दल की बैठक। बैठक में बजट सत्र को लेकर मंथन चल रहा है। लोकसभा चुनाव की रणनीति पर भी जाहिर तौर पर इस दौरान चर्चा होगी। BJP विधायक दल की बैठक चल रही है। बजट सत्र और आगामी लोकसभा चुनाव, इसे लेकर रणनीति पर चर्चा हो रही है। सीधा रायपुर लिए चलेंगे। सहयोगी युगल इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। क्या कुछ उस बैठक का अपडेट युगल के पास है वो उनसे जान लेते हैं। युगल, बैठक का क्या कुछ अपडेट अब तक?
देखिए, बैठक है BJP विधायक दल की जो बैठक है वो अब शुरू हो चुकी है। कुशाभाऊ ठाकरे BJP कार्यालय में बैठक है वो चल रही है। सभी तमाम जो मंत्री हैं, विधायक हैं, वो वहाँ बैठक बैठक में पहुँच चुके हैं, शामिल हुए हैं और मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय की अध्यक्षता में ये बैठक हो रही है। खास बात यह है कि कल से विधानसभा का सत्र शुरू होने वाला है और एक मार्च तक जो सत्र चलेगा और इस तरह से जो सदन में जवाब कैसे देना है, किस तरह से जवाबों को दिया जाएगा, साथ ही साथ जो बजट सत्र है तो किस तरह से रूपरेखा रहेगी, तमाम विषयों पर यहाँ पर रायशुमारी है, चर्चा है वो की जा रही है।
हाँ। ठीक,
जी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन युगल बने रहिएगा, आगे भी एक अहम खबर को लेकर हम युगल से चर्चा करने वाले हैं। और News18 की खबर पर एक बार फिर मुहर लगी है। 9 फरवरी को छत्तीसगढ़ का बजट पेश होगा। हमने शुरुआत में ही आपको बताया था कि 9 फरवरी को छत्तीसगढ़ का बजट पेश हो सकता है। अब यह तय है, वित्त मंत्री ओपी चौधरी दोपहर साढ़े बारह बजे लेखा जोखा पेश करेंगे। लंबे अरसे बाद ही होगा कि वित्त मंत्रालय की जिम्मेदारी अलग मंत्री के पास है। आमतौर पर इससे पहले यह नजर आया कि यह मुख्यमंत्री के पास हुआ करती थी, शुरुआत से नहीं, बाद में परंपरा बनी थी। अब ओपी चौधरी के पास वित्त मंत्री की जिम्मेदारी और वो दोपहर साढ़े बारह बजे बजट पेश करेंगे। विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह ने इस बात की जानकारी दी है।
द्वितीय सत्र बजट सत्र दिनांक 5 फरवरी से 1 मार्च 2024 तक आहूत की गई है। छत्तीसगढ़ के षष्ठम विधानसभा का यह द्वितीय सत्र नौ वर्ष 2024 का प्रथम विधानसभा का सत्र है। इस सत्र में कई मायने में महत्वपूर्ण, यह कई मायने में महत्वपूर्ण होने वाला है। प्रदेश की नई सरकार के बजट प्रस्तुत किया जाएगा। सरकार के बजट के अनुसार छत्तीसगढ़ के विकास की दिशा तय होगी।
इधर लोकसभा चुनाव को लेकर BJP क्लस्टर की अहम बैठक हुई। बैठक को लेकर BJP के प्रदेश अध्यक्ष किरण सिंह देव ने कहा कि बैठक में आगामी कार्य योजना को लेकर चर्चा हुई है। हर लोकसभा क्षेत्र, विधानसभा जिले, मंडल मंडल इसमें योजना का क्रियान्वयन निचले स्तर तक करना है। सात फरवरी से प्रदेश में गांव चलो अभियान शुरू होना है। ग्यारह फरवरी तक सभी कार्यकर्ता, पदाधिकारी गांव में रात्रि विश्राम करेंगे। प्रत्याशियों के नाम पर प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि राष्ट्रीय नेतृत्व के दिशा निर्देश पर योजना के अनुसार प्रत्याशियों का चयन होगा। लोकसभा सीट को जीतने वाले उम्मीदवार के हिसाब से चयन होगा।
और हमारी जो विभिन्न योजनाएं हैं जिनका क्रियान्वयन हमारे नीचे स्तर तक किया जाना है, लोकसभा के सभी जिलों में, विधानसभा क्षेत्रों में, हमारे मंडल पे और बूथ में। कल से हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण योजना जो पूरे देश में कल ही नड्डा जी ने इसकी शुभारंभ किया है, गांव चलो अभियान का। भारतीय जनता पार्टी के सभी वरिष्ठ नेतागण, हमारे सभी पदाधिकारी और मंडल इकाई तक के हमारे कार्य समिति के सदस्य और सात तारीख से इसका शुभारंभ छत्तीसगढ़ में होगा। ग्यारह तारीख तक हमारे सभी पदाधिकारी कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी के और प्रत्येक गांव में रात्रि विश्राम भी करेंगे, चौबीस घंटे उस गांव को देंगे। भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यक्रम निहित किए गए हैं, नियत किए गए हैं, उन सभी पर और उस योजना को क्रियान्वित करेंगे।
एक बार फिर लिए चलते हैं आपको रायपुर। युगल लगातार हमारे साथ बने हुए हैं और बारीक तरीके से समझते हैं। युगल, BJP क्लस्टर बैठक बात प्रत्याशियों की भी आई, कल सात तारीख से गांव-गांव भी पहुंचना है, वोट परसेंटेज भी बढ़ाना है। युगल
जी बिल्कुल, देखिए ललित, सभी जो क्लस्टर की बैठक है की गई, की गई है। ग्यारह लोकसभा सीटों को लेकर कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि मंथन है वो लगातार जारी है। जीताऊ जो कैंडिडेट्स होंगे उस पर सहमति बनेगी और एक पैनल बनाया जाएगा। तीन तीन नामों का पैनल हो, पैनल होगा और उसमें जो जीतने वाले जो कैंडिडेट हैं उनका नाम होगा और उसके बाद केंद्र में भेजा जाएगा केंद्रीय नेतृत्व को, फिर वो तय करेंगे कि आखिर जिताऊ कैंडिडेट कौन है और उसके बाद नामों का ऐलान होगा। और जिस तरह के BJP का गांव चलो अभियान चल रहा है तो चौबीस घंटा BJP के जो नेता हैं, पदाधिकारी हैं, चाहे वो ब्लॉक लेवल के हो चाहे प्रदेश स्तर के, वो गांव पर जाएंगे और चौबीस घंटा बिताएंगे। और अहम बात यही है कि मोदी की गारंटी जो छत्तीसगढ़ में थी तो उस गारंटी को ज़मीनी स्तर पर किस तरह से उतारा जाए और उसके बाद ही आ, ये तमाम जो बिंदु है, बिंदु हैं उस पर जो राय शुमारी की गई है। और सबसे खास बात यही है कि लोकसभा का जब चुनाव होना है ललित, तो उसको लेकर के एक मंथन है वो किया गया और सभी योजनाओं का इम्प्लीमेंट कैसे हो सके ज़मीनी स्तर पर, उसके लिए दिशा निर्देश भी दिए गए थे। इससे पहले भी जब बैठक हुई थी क्लस्टर की तो उस पर टास्क दिया गया था, तो उन बैठक में योजनाओं की क्या स्थिति है, किस कहाँ तक जो उनके काम है वो पहुंचे हैं, ताकि आने वाले जो चुनाव है उसमें किसी तरह की दिक्कत BJP को ना हो और जो जीत कर BJP ग्यारह सीटों पर आए उस पर मंथन है वो किया गया।
ठीक जी,
जी।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद युगल आपका इस तमाम जानकारी के लिए।
सहयोगी युगल विस्तार से जानकारी दे रहे थे। इधर दिल्ली में कांग्रेस का मंथन हुआ है। कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक खत्म हो गई है। लोकसभा चुनाव को लेकर चर्चा हुई, उम्मीदवारों पर मंथन हुआ। भूपेश बघेल और टीएस सिंहदेव इस बैठक से रवाना हो गए हैं। बैठकों के दौर लगातार चल रहे हैं। प्रभारी की ज़िम्मेदारी भी अब बदली है। स्क्रीनिंग कमेटी की महत्वपूर्ण बैठक और सीधे अशरफ काजमी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे समझते हैं क्या कुछ इस बैठक से निकल कर आया। अशरफ, बैठक हुई, क्या कुछ निकल कर आया है? भूपेश बघेल, टीएस सिंहदेव रवाना हो चुके हैं, उम्मीदवारों पर मंथन हुआ है और ये इसलिए भी महत्वपूर्ण कि मंथन और चिंतन के सिलसिले कांग्रेस में थोड़े ज्यादा लंबे चल जाते हैं। जी।
ललित, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है क्योंकि जितने दावे किए गए, चाहे वो स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष रजनी पाटिल हों या राज्य के प्रभारी सचिन पायलट, दोनों ने कह दिया कि मंथन का काम पूरा हो गया है। अब जो अंतिम फैसला लेना है वो केंद्रीय चुनाव समिति को लेना होगा। स्क्रीनिंग कमेटी ने सभी 11 सीटों पर अपने नाम फाइनल कर दिए हैं, कुछ सीटों पर पैनल भी बनाए गए हैं। अब जो अंतिम फैसला लिया जाएगा जब केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होगी उसमें लिया जाएगा। इन्होंने सभी नामों को केंद्रीय चुनाव समिति के पास भेज दिया है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है ललित, इसमें टी एस सिंहदेव ने साफ इनकार कर दिया, वो चुनाव नहीं लड़ रहे हैं। जबकि भूपेश बघेल पर या दूसरे बड़े चेहरों पर जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने संभावना व्यक्त की कि हाँ वो चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन उन्होंने पूरी तरह से इसे इकरार भी नहीं किया, दावे के साथ नहीं किया, लेकिन हाँ संभावना व्यक्त की। अपने बारे में टी एस सिंहदेव ने कह दिया कि वो पारिवारिक कारणों से चुनाव नहीं लड़ेंगे। और दूसरा ये कि स्क्रीनिंग कमेटी की अध्यक्ष रजनी पाटिल या सचिन पायलट जो राज्य के प्रभारी हैं, उन्होंने साफ कर दिया है कि सब नाम फाइनल हो चुके, जो जिताऊ कैंडिडेट हैं हम उनको आ, उनको चुनाव मैदान में उतारेंगे।
जी। ठीक ठीक
और दूसरा जो भाजपा की राज्य सरकार है और केंद्र सरकार, इनकी जो नाकामी है वो जनता के बीच में, और अपनी भूपेश सरकार जब थी तो उसकी उपलब्धियों को लेकर जनता के बीच में जाएंगे।
ठीक ठीक,
जी।
बिल्कुल बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए। बड़े हैरत की बात है कि टीएस सिंहदेव ने भी कहा कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे। भूपेश बघेल से भी पूछा गया था।